जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है सभोपदेशक की पुस्तक, उसका तीसरा अध्याय और उसका चौदहवां वचन। वचन कहता है, मैं जानता हूं कि परमेश्वर जो कुछ करता है वो सदा स्थिर रहेगा, उसमें ना तो कुछ जोड़ा जा सकता है और ना उसमें से कुछ घटाया जा सकता है, क्योंकि परमेश्वर ने ऐसा इसलिए किया है कि मनुष्य उसका भय माने। धन्यवाद पिता परमेश्वर। परमेश्वर चाहता है कि हम उसके भय को जानें, उसका भय हमारे अंदर रहे, क्योंकि नीति वचन आठ का तेरह कहता है कि यहोवा का भय मानना बुराई से बैर रखना है, और वही नीति वचन एक का सात कहता है कि यहोवा का भय मानना बुद्धि का आरंभ है। वो कौन सी बुद्धि, वो कौन सा ज्ञान परमेश्वर हमें देना चाहता है उस भय के अंतर्गत, उस भय के अंदर वो ज्ञान है परमेश्वर का, वो बुद्धि है परमेश्वर की है, वो रहस्य है परमेश्वर का, जो परमेश्वर हमें देना चाहता है कि उसका रहस्य, उसकी इच्छा, उसकी योजनाएं हमारे जीवन में क्या चीज़ें लेकर आएंगी, उसकी योजनाएं हमारे जीवन में कौन सा फल लेकर आएंगी, उसने हमें क्यों चुना है और किस लिए परमेश्वर ने इस संसार को यीशु मसीह के द्वारा मुक्त किया है। लेकिन दोस्तों, जो भय मानेगा, जो विश्वास करेगा, वो नष्ट नहीं होगा, वो अनंत काल का जीवन पाएगा। इसलिए परमेश्वर चाहता है कि मैं अपने बच्चों का अनंत काल तक उसके साथ वाचा बांधता हूं कि मैं उसको सुख दूं। यिर्मयाह बत्तीस चालीस कहता है कि मैं चाहता हूं कि मेरे बच्चे मुझसे डरें। परमेश्वर चाहता है कि उसका भय हमारे अंदर रहे। इसलिए उसने कहा, यीशु मसीह ने कहा है कि धन्य है वो जो मन के दीन है। यही दीनता, यही नम्रता हमारे अंदर भय को उपस्थित करती है, हमारे अंदर भय लाती है। और उसी दीनता और नम्रता के साथ जब हम अपने जीवन को बिताते हैं तो परमेश्वर का भय हमारे अंदर बना रहता है, और वो भय हमें सिखाता है परमेश्वर के पवित्र सामर्थी नियमों को। वो नियम जो हमें जीवन देते हैं, वो नियम जो हमें परमेश्वर तक पहुंचाते हैं, वो नियम जो उस वाचा का सूत्र है, उस वाचा के द्वारा परमेश्वर के साथ रहते हुए हम उसको पाते हैं। इसलिए वो कहता है, तुम मांगो मैं तुम्हें दूंगा, तुम खोजो मैं तुम्हें हर चीज उपलब्ध कराऊंगा, खटखटाओगे तो मैं तुम्हारे लिए दरवाजा खोलूंगा। लेकिन भय तुम्हारे जीवन में रहना बहुत जरूरी है। जब परमेश्वर का भय हमारे जीवन में होगा तो हमारे अंदर कोई बुराई नहीं आ सकती। जब परमेश्वर का भय हमारे जीवन में होगा तो हम शांति के साथ सुरक्षित होकर परमेश्वर की स्तुति और आराधना करते हुए अपने जीवन को बिताएंगे। इसलिए दोस्तों, हमें हर काम में, हम जो भी काम करें अपने जीवन में, परमेश्वर का भय हमारे जीवन में पहला स्थान रखे। हम कोई भी काम करें परमेश्वर के भय को रखते हुए, कोई भी काम हम परमेश्वर की इच्छा के विरुद्ध ना करें। अगर हम परमेश्वर के भय के अनुसार करेंगे तो कोई भी काम परमेश्वर की इच्छा के विरुद्ध नहीं होगा, और परमेश्वर का भय हमारे जीवन में अद्भुत साकार होता जाएगा और हम सुरक्षित अनुग्रह को पाते हुए चलते जाएंगे, जीवन जीते जाएंगे और लोगों के लिए मिसाल बनेंगे, लोगों के लिए गवाही का रूप बनेंगे। हालेलुया। तो आइए हम धन्यवाद देते हैं उस पवित्र परमेश्वर को जो महान है, महिमा और आदर के योग्य है। और धन्यवाद परमेश्वर, तूने अपना भय हमारे अंदर डाला। धन्यवाद पिता परमेश्वर, क्योंकि ये भय मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। मैं डर कर भय के साथ तेरी इस पाए हुए इस उद्धार को संभाल कर चलूं, ताकि मैं उस अनंत जीवन को का सुख भोग सकूं जो तू मुझे देना चाहता है। धन्यवाद परमेश्वर। सुनने वाले भाई बहनों के लिए आशीष मांगता हूं और सुनने वाले भाई बहनों के लिए तेरा भय मांगता हूं, ताकि तेरे भय में वो चलें, जीवन पाएं, सुख पाएं, आनंद पाएं और शैतान का शिकार ना हो, शैतान से दूर रहें, बल्कि तेरी उपस्थिति और तेरी ज्योति बनकर रहें। यीशु मसीह के नाम से मांगता हूँ, आमीन, आमीन, आमीन।